नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग उरांव जनजाति के विषय में अध्ययन करेंगे। तो उरांव जनजाति जो झारखंड में जनसंख्या की दृष्टि से दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है और भारत में जनसंख्या की दृष्टि से चौथी सबसे बड़ी जनजाति है। ऐसे तो झारखंड में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी जनजाति संथाल है और भारत में जनसंख्या की दृष्टि से संथालों का स्थान तीसरा है। तो उरांव जनजाति जो एक बहुत ही विकसित जनजाति है और अन्य जनजाति से ये लोग बहुत ही ऊपर हैं। ये लोग कहीं भी देखिएगा तो ये लोग अच्छे अच्छे पोस्ट में काम कर रहे हैं, मतलब ये सबसे विकसित जनजाति है झारखंड की। तो झारखंड में होता क्या है, ये जो उरांव जनजाति है ये लोग मूलतः ये कहाँ के निवासी हैं? दक्कन का पठार। दक्कन का पठार के अंतर्गत में भारत के छह रा, छह राज्य आते हैं, उसमें से कर्नाटक में ये लोग रहते थे। कर्नाटक का दक्कन पठार इन लोग का मूल स्थान है। कुछ लोगों ने इसे कोंकण भी कहा है। तो वहाँ से ये उरांव जनजाति विस्थापित होकर ये कहाँ आते हैं? बिहार में सबसे पहले शाहबाद भोजपुर जिला में सोन और कर्मनाशा नदी के बीच में ये लोग अपना निवास रखते हैं। तो सोन और कर्मनाशा नदी है, ये एक सोन है, ये कर्मनाशा है, इसके बीच में ये लोग रहते हैं, सोन और कर्मनाशा। इसको कुड़ुख देश भी कहा जाता है। ये जो भी बातें मैंने बताया है ये राय और शरद चंद्र राय के अनुसार मैंने बताया है। ये शरद चंद्र राय जो थे एक मानव शास्त्री थे, उन्होंने 1915 में एक पुस्तक का विमोचन किया था, द उरांव ऑफ छोटा नागपुर। उस पुस्तक में इन्होंने विस्तृत रूप से इस जनजाति के विषय में बताया है। तो होता क्या है, उसके बाद उरांव कुछ समय तक रोहतासगढ़ में भी रहते हैं। कैमूर ज़िला में रोहतासगढ़ पड़ता है और पास में ही शेरशाह का जो इलाका है जहाँ पर शासन करते थे शेरशाह, वो जगह है रोहतासगढ़। अब रोहतासगढ़ में जब उरांव लोग रहते थे उस समय मुग़लों का हस्तक्षेप चालू होता है, लेकिन जो मुग़ल थे इस जनजाति से कभी जीत नहीं पाते हैं, क्योंकि ये लोग छापामार युद्ध में जो गोरिल्ला युद्ध पद्धति में ये निपुणता निपुण थे, जिसके कारण उन लोग को बार बार मुंह की खानी पड़ती है। लेकिन कुछ कारण से एक बार जब उत्सव के अवसर पर ये लोग जब कुछ मद्यपान करते हैं उस समय ये लोग हार जाते हैं और वहाँ से ये लोग मतलब अब पलायन करते हैं। तो आते समय ये लोग दो भागों में बढ़ जाते हैं। एक भाग जो है पलामू तरफ जाता है और एक भाग चला जाता है आपका संथाल परगना में, संथाल परगना में चला जाता है। और जो आते हैं ये पलामू, ये लोग पलामू में और जो लोहरदगा क्षेत्र है ये लोग वहाँ पे ज़्यादा मात्रा में है, आ जाते हैं। और इधर में जाते हैं आपका संथाल परगना में भी जाते हैं। तो दो समूह में बंट गए। और ये लोग प्राकृतिक जहाँ पे नदियाँ हैं, पुरानी नदियाँ, वहाँ पे वो ज़्यादा निवास करते हैं। तो अगर देखिएगा संथाल परगना में तो जो गंगा, दक्षिणी गंगा में उसके आसपास ये लोग रहते हैं। और जो इधर पलामू आसपास जो आता है, लोहरदगा आसपास जो है पलामू, वहाँ पे ये लोग उत्तरी कोयल नदी के पास रहते हैं। और जो संथाल परगना की तरफ है वो लोग जो मालेर है, मालेर को भी आप उरांव जनजाति ही समझते हैं हम लोग। तो दक्षिणी छोटा नागपुर परमंडल और पलामू परमंडल ये उरांव का गढ़ है। कुल जनसंख्या का वहाँ 90% वहाँ पे ये लोग निवास करते हैं। और शेष जो 10% है ये लोग संथाल परगना हो गया, उत्तरी छोटा नागपुर हो गया और कोल्हान परमंडल में रहते हैं। और उरांव रोहतासगढ़ से कब पलायन करना शुरू करते हैं? शेरशाह के समय में। कहीं कहीं तो जहांगीर भी लिखा हुआ है, इसमें संशय है, लेकिन जब प्रश्न आए तो आप उसके अनुसार, लेकिन शेरशाह एक सूटेबल लगता है। और उसके बाद ये इनकी जो उरांव स्वयं को कुड़ुक कहते हैं, स्वयं को कुड़ुक कहते हैं। कुड़ुक का शाब्दिक अर्थ मनुष्य होता है, कुड़ुक का शाब्दिक अर्थ मनुष्य होता है, ये याद रखना है। और भाषा जो है ये लोग का कुड़ुक भाषा है, जो द्रविड़ द्रविड़ भाषा परिवार की बोली है, द्रविड़ भाषा परिवार की बोली है। और ये जो कुड़ुक भाषा है कर्नाटक के जो कन्नड़ भाषा है उससे बहुत ही समानता रखता है। तो ये कन्नड़ भाषा से उसी से मिलती जुलती एक प्रश्न हमेशा आता है। और आपका जो लिपि है इसके तोलोंग सिक्की, इन लोगों की लिपि तोलोंग सिक्की ये आता है। अब जब उरांव लोग आए तो कुछ जो उरांव थे वो पहले आए और कुछ उनके देखते हुए बाद में आए। जो पहले जो उरांव आए वो भूइहर कहलाए। वो लोग आते के साथ यहाँ पे वन को काटे और वहाँ पे खेती योग्य भूमि बनाए और ये लोग रहने लगे और कृषि आरंभ किया खेती योग्य भूमि बना करके। और वो लोग कहाँ कर रहे हैं और भुइयार कहलाए। और उसके बाद जो किस आए उरांव लोग, उसको रैयत या जेठ रैयत कहा जाता है। भुइयार द्वारा बसाए गए गांव में बाद में आकर बसने वाले उरांव रैयत या जेठ कहलाए। यानी अब उरांव को दो श्रेणी में बांट दिया गया, एक भुइयार उरांव और एक जेठ रैयत या रैयत बोलेंगे। भुइयार जो सबसे पहले आए झारखंड में और जो जंगलों को साफ किए और भूमि को कृषि योग्य बनाए और वहाँ पे वो लोग निवास किए और उसका देखा देखी एक तरह से बात हो जाता है, देखा देखी कौन लोग आए, ये रैयत या जेठ रैयत, और आके उन लोग के द्वारा साफ किया भूमि में, वहाँ पे ये लोग रहने लगे और ये लोग भी कृषि कार्य आरंभ किए। जब रोहतास घर छोड़ करके उरांव लोग आ रहे थे इधर में रांची के तरफ, तो मुंडाओं ने इन लोगों का बहुत ही ज़ोरदार स्वागत किया और इस अवसर पर एक मेला का आयोजन किया जाता है जिसे मुडमा मेला कहते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ, उरांव रोहतास घर छोड़कर छोटा नागपुर आने लगे, मुंडा लोग इन लोगों का स्वागत किया, वेलकम किए वो लोग मुंडा लोग, और इस कारण मुंडा के सम्मान के लिए मुडमा मेला रांची में होता है। अब इन लोग का विवाह, इन लोग में एकल विवाह होता है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थिति में ये लोग दूसरी विवाह भी करते हैं। और ये लोग समगोत्रीय विवाह नहीं करते, एक गोत्र में ये लोग विवाह नहीं करते हैं, ये बहिर्गोत्र विवाही होते हैं। ये लोग का जो लड़का वर और भावी वर और भावी वधू का दोनों का गोत्र अलग अलग होगा, यानी उन लोग का टोटम अलग अलग होगा। अब इन लोग में जो विवाह होता है उसमें सबसे प्रचलित आयोजित विवाह है, पोन भी उसको कहते हैं, आयोजित विवाह। इसमें जो लड़का पक्ष के घर में मतलब चर्चा जाता है और उस अब लड़का जो है वधू पक्ष को कुछ मूल्य चुकाता है, और ये जो आयोजित विवाह है सबसे ज़्यादा होता है। सेवा विवाह भी लोग में है प्रथा, एक बहुत ही प्रचलित प्रथा था सेवा विवाह, जो अब विलुप्त प्राय है। इसमें क्या होता है कि भावी वर भावी वधू के घर में जा कर के कुछ सेवा करते हैं और उन लोगों को खुश करते हैं, उसके बाद ये विवाह होता है, सेवा विवाह होता है। एकल विवाह तो नहीं होता, विधवा विवाह ये लोग में प्रचलित है। ये लोग चूँकि बहुत ही उन्नत हैं इसलिए विधवा विवाह भी इन लोगों में बहुत ही प्रचलित है। और समगोत्री विवाह तो नहीं होता है, समग्रामा विवाह भी ये लोग में नहीं होता, बाल विवाह भी नहीं होता, तलाक प्रथा ये लोग में है।
और गोलत विवाह होता है और ये भगत विवाह, ये ठंडा पानी, मेरे कुछ मित्र हैं उरांव जो मैं उनसे ये भगत विवाह के विषय में पूछा तो बताए। तो इस प्रकार आपको याद रखना, आयोजित विवाह वो लोग में सबसे ज़्यादा प्रचलित है, जिसे पौन भी कहते हैं। सेवा विवाह जो लगभग ये प्रथा जो है विलुप्त हो गई है। और गोलत विवाह होता है और विधवा विवाह भी होता है और तलाक प्रथा भी लोग में चलता है। और ये प्रश्न हमेशा आते हैं, उन लोग का उरांव जनजाति के लोगों का वर्ष का आरंभ कब होता है? वर्ष का आरंभ धान कटनी के समय में होता है। ये आता है हमेशा प्रश्न, बहुत बार पूछा गया। धान कटनी नवंबर दिसंबर, धान कटनी के समय में ये लोग का जो वर्ष का आरंभ होता है। और अब इन लोग का पोशाक, पोशाक ये लोग क्या पहनते हैं उत्सव में, विवाह के अवसर पर? तो ये लोग जो पुरुष जो वस्त्र पहनते हैं उसे केरिया कहते हैं। करिया, केरिया, करैया, इस इस प्रकार लिखा हुआ है। तो इसमें क्या होता है, इसमें सफ़ेद धोती होता है और एक ठो गंजी होता है और सिर में पगड़ी रहता है या गमछा बांध लेते हैं वो लोग। तो उरांव जनजाति में पर्व त्यौहार में शादी विवाह के अवसर पर पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को करिया कहते हैं। उसमें मैंने बताया कि एक सफ़ेद धोती होगा, सफ़ेद गंजी होगा और सिर पे गमछा या पगड़ी बांधते हैं। और जो महिलाएं जो पहनती है वो खनरिया कहलाता है। खनरिया भी ये लोग भी त्योहारों के अवसर पर ही पहनती है। उरांव जनजाति में महिलाओं द्वारा पर्व त्यौहार में पहने जाने वाले वस्त्र को खनरिया कहते हैं। साड़ी होता है सफ़ेद साड़ी, उसमें लाल पाड़ होता है। कर्मा पर्व के अवसर पर मैं देखता हूँ तो यही दो वस्त्र तो होता है। अब इन लोग का देवता धर्मेश जो है इन लोग का सबसे मुख्य देवता है, सूर्य देवता, प्रकाश का देवता जिसको बोलते हैं। उरांव जनजाति का सर्वोच्च देवता पूछा जाए तो आपको धर्मेश बताना है। धर्मेश दंपति किसको कहते हैं? दूसरा देवता जो है वो धरती माता को बोलते हैं। धरती माता धर्मेश दंपति मानी जाती है। अब मारांग बुरु जो एक देवता है वो पहाड़ों, उरांव के पहाड़ों का देवता है मारांग बुरु। ठाकुर देव ग्राम देवता वो लोग का जो है। और दीवार सीमांत देवता है, जहाँ पर गांव समाप्त होता है वहाँ पे उसका रक्षा करने के लिए जो देवार देवता उसको बोला जाता है। और उसके बाद पूर्व जातमा, ये लोग को कुल देवता को पूर्व जातमा कहते हैं, पूर्व जातमा। तो इस प्रकार इन लोग का देवता कौन कौन सा हो गए? धर्मेश मुख्य हो गया, धर्मेश दंपति हो गया, मारांग बुरु हो गया, ठाकुर देव हो गया, डिहवार हो गया और पूर्व जातमा ये हो गया। और चाड़ायंग देखिएगा एक मंडप टाइप का रहता है और वहाँ पे ये लोग धूप बत्ती वगैरह दिखाते हैं हमेशा। चलायंग सरना देवी या सरना बुढ़िया भी कहते हैं लोग को। तो इस देवी, ये स्त्री देवता, उरांव की सबसे बड़ी स्त्री देवता चलायंग सरना देवी। पीपल साल या जो कर्मा वृक्ष होता है उसमें ये पेड़ में रहती है, ये जो चलायंग जो सरना देवी है। और उरांव जनजाति ने अन्न प्रयोग से पूर्व नई फसल की एवं पहला अंश सरना देवी को अर्पित किया जाता है। जब नया फसल होता है तो जो फसल का पहला अंश वहाँ पे सरना देवी को अर्पित किया जाता है। तो इस प्रकार देवता में इतना ही हुआ। पोशाक में कनरिया और खनरिया हो गया। अब विवाह जो आयोजित विवाह याद रखना है, सेवा विवाह याद रखना है, बाल विवाह नहीं होता है आपका। और फिर आपका तलाक प्रथा ये लोग में ही है, चलता है। भगत विवाह है, गोलत विवाह है ये लोग में, और विधवा विवाह भी बहुत ही काफ़ी प्रचलित है। और मुड़मा मेला के विषय में मैंने बताया। उरांव जनजातियों में एक युवा गृह पाया जाता है और उस युवा गृह का नाम रहता है धुमकुड़िया। धुमकुड़िया ये एक क्लब जैसा है। इसमें जो मन समझ जाइए एडमिशन वही लेगा जो कुंवारा होगा। इसमें युवक और युवतियाँ दोनों का एक धुमकुड़िया युवा गृह होता है और 10 साल से ऊपर के जो युवक युवतियाँ हैं इसमें प्रवेश करते हैं और सरहुल के समय में यहाँ पे प्रवेश होता है। तो ये एक प्रकार का प्रशिक्षण केंद्र है जहाँ पर जनजातीय रीति रिवाज, संगीत, शिकार, सामाजिक प्रथाएं का प्रशिक्षण दिया जाता है बच्चों को, लड़कियों और युवक और युवतियों को। और यहाँ जो प्रवेश 10 से ऊपर, ये तो बता चुके हैं हम। और कुंवारे लोग ही इस पर प्रवेश लेते हैं और अगर वो विवाहित हो गए तो वहाँ से वो हटा दिया जाता है धुमकुड़िया से। तो और युवक और युवतियों का अलग अलग युवा गृह होता है। लड़ युवक का अलग होता है, युवतियों का अलग होता है। लड़कों का जो होता है आपका जोक एडपा बोलते हैं। जोक का अर्थ होता है कंवारा, जोक का अर्थ ही होता है कंवारा लड़का लोग। आ, इसको धांगर कुड़िया भी कहते हैं, लड़कों का है। इसका नियंत्रक जो है देख रेख करने वाला होते हैं महतो या धांगर, महतो या धांगर। जो युवतियों का होता है उसको पेल एडपा कहते हैं। ये लोग के भाषा में पेल को युवती लड़की लोग को पेल कहते हैं, युवतियों के लिए है। नियंत्रक बड़की धांगरीन होती है, बड़की धांगरीन और पेल कोटवार। बड़की धांगरीन या पेल कोटवार वही होती है, विधवाएं औरत होती है या फिर जो उम्रदराज जो लेडीज़ होती है यही लोग उसका देखभाल करते हैं। तो यानी लड़कों का अलग युवा गृह हुआ, लड़कियों का अलग। तो लड़कों का जो युवा गृह हुआ, हुआ उसको जोख एडप्पा बोलते हैं, लड़कियों का पेल एडप्पा। और इसका नियंत्रक महतो हो गया और इसका नियंत्रक बड़की धांगरीन। और धुमकुड़िया में प्रवेश तीन वर्ष में एक बार होता है, हर एक हर एक साल नहीं होता है, तीन साल के बाद। और जो प्रवेश होगा, पहला जो प्रवेश होता है नया प्रवेश, उसको पूना जोखर कहते हैं, पूना जोखर। तो दस साल के उम्र के बाद होते हैं, तो दस से तेरह साल के वर्ष तक यहाँ पर होता है। दस से तेरह साल का जो युवक या युवतियाँ होती है उसमें होता है पूना जोखर। और मांझ जोखर, मांझ जोखर तेरह से अठारह वर्ष के जो बच्चे होते हैं उसमें होती है, या मजदूरिया जेखर भी कहते हैं। धांगर कोहा जोखर जो अठारह से ऊपर होता है इसको बोला जाता है। और जब प्रवेश होता है धुमकुड़िया में तो एक प्रकार का अथी होता है आपका मुखिया हांडी समारोह होता है। मुखिया हांडी, वहाँ उस दिन लोग वहाँ पर बैठ करके हंडिया पेय पदार्थ को पीते हैं ये लोग और प्रवेश दिया जाता है। और ये भी मुखिया हांडी जो भी है वो भी तीन साल में एक बार ही होता है। और हंडी समारोह, हंडी समारोह एक है जब धुमकुड़िया हो जो है उसका जो मुखिया मेन कौन होगा उसका चुनाव के समय में हंडी समारोह किया जाता है। तो धुमकुड़िया में इतना ही याद रखना है कि एक क्लब जैसा संस्था है जिसमें युवक और युवतियों का शिक्षण प्रशिक्षण, जनजातीय प्रशिक्षण, खेलकूद, डांस, जनजातीय रीति रिवाज, ये सब का बारे में शिक्षा दी जाती है। इसमें प्रवेश दस साल से ऊपर के बच्चे युवक युवतियों को दिया जाता है और इसमें प्रवेश तीन साल में एक बार होता है, तीन साल में एक बार होता है। और सरहुल के समय में इसमें प्रवेश किया जाता है, एडमिशन समझ जाइए आप। और इसमें युवक और युवतियों का अलग-अलग आपका युवागृह होता है। लड़कों का जो होता है इसको जोख अडप्पा और लड़कियों का पेल अडप्पा होता है। और इसमें जो नियंत्रण जो करते हैं, लड़कों का जो करते हैं महतो या धांगर, और लड़कियों का बड़की धांगरीन करती है। और जब इसमें प्रवेश किया जाता है तो एक समारोह किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, मुखिया हांडी। मुखिया हांडी में लोग बैठ करके जो पेय पदार्थ, लोग का मुख्य पेय पदार्थ है हंडिया, उसको पीते हैं, उसी को मुखिया हांडी कहते हैं। और हंडी समारोह में क्या होता है, जब धुमकुड़िया का जो नेता मुखिया का चुनाव किया जाता है तो हंडी समारोह किया जाता है। लेकिन आजकल जो धुमकुड़िया का जो प्रथा है, धुमकुड़िया युवा गृह है, लगभग नहीं देखने को मिल रहा, समाप्त प्राय है, क्योंकि इसमें बाहरी लोगों का हस्तक्षेप हुआ है इस जनजाति में, और आपका ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार भी इसके लिए जिम्मेवार है, जिसके कारण आज धुमकुड़िया प्राय देखने को नहीं मिलती है। तो धुमकुड़िया यहाँ से प्रश्न हमेशा आते हैं, आप इसको अच्छा से देखिएगा। तो धुमकुड़िया हो गया। अब जनसंख्या की दृष्टि से अगर देखिएगा तो सबसे बड़ा जनजाति झारखंड में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जनजाति कौन है? संथाल। और जनसंख्या की दृष्टि से उरांव जो है दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है झारखंड में। तो उरांव झारखंड की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है और भारत में इसका स्थान जनसंख्या की दृष्टि से चौथा है, फोर्थ पोजीशन। और संथाल जो है झारखंड की जनसंख्या की दृष्टि से प्रथम जनजाति है और भारत में अगर इसका स्थान देखिएगा तो तीसरा है। तो इस प्रकार मैं यहाँ लिख दिया हूँ, संथाल उरांव सबसे ज़्यादा तो संथाल हो गया झारखंड में, फिर दूसरा नंबर में उरांव, फिर मुंडा, फिर हो। तो संथाल का जो आबादी है पच्चीस लाख चौवन हज़ार सात सौ तेईस, पच्चीस लाख चौवन हज़ार सात सौ तेईस, और इसका जो प्रतिशत अगर निकालिएगा तो इकतीस पॉइंट टू सिक्स। और ये झारखंड में स्थान पहला हो गया, अब भारत में इसका स्थान तीसरा हो गया। उरांव जो है सत्रह लाख सोलह हज़ार छः सौ अठारह है और इसका जो प्रतिशत है उन्नीस दशमलव छियासी, और झारखंड में स्थान दूसरा और भारत में इसका स्थान चौथा है। मुंडा बारह लाख उनतीस हज़ार दो सौ इक्कीस इसकी आबादी झारखंड में, और प्रतिशत देखिएगा तो फोर्टीन पॉइंट ट्वेंटी टू, और इसका स्थान झारखंड में तीसरा है। इसका अभी पता नहीं मुझे। हो नौ लाख अट्ठाईस हज़ार है और इसका जो प्रतिशत कितना है दस दशमलव चौहत्तर। तो इस प्रकार ये जो आबादी है संथाल का पच्चीस लाख चौवन हज़ार सात सौ तेईस और इसका जो प्रतिशत है इकतीस, थर्टी वन, यही याद रखना है। उरांव का सत्रह लाख सोलह हज़ार छः सौ अठारह है, उन्नीस प्रतिशत, उन्नीस दशमलव एट सिक्स, बीस ही मान के चलिए आप। तो इस प्रकार याद रखना है कि उरांव झारखंड की जनसंख्या की दृष्टि से दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है और भारत में जनसंख्या की दृष्टि से तीसरा चौथा स्थान आता है, तीसरा तो आपका संथाल आता है। तो इस प्रकार ये भी हुआ। अब परंपरा, कुछ ट्रेडिशन है लोग का, परंपराएं हैं, ट्रेडिशन है। तो लड़कियों का जब भी विवाह होता है तो जब विदाई होता है तो समय उनके पिता, लड़की के पिता उसके हाथ में तीर देते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए, लड़की जब शादी करके अपने पति के घर जाती है तो पिता तीर देता है। और उरांव लोग में बंदर का मांस खाना निषेध है, उरांव लोग बंदर का मांस नहीं खाते हैं।
बंदर का मांस ये लोग नहीं खाते हैं। और उरांव में गोदना प्रथा बहुत ही प्रचलित है। गोदना को उरांव महिलाएं बहुत महत्व देती है। जब कोई महिला की मृत्यु हो जाती है तो पूरे गहना को उतार लिया जाता है, लेकिन कहा जाता है कि गोदना दूसरी दुनिया में जाता है। तो तीन प्रथा जो मैंने बताया, जब लड़की का विवाह होता है तो जब विदाई होता है तो लड़की को उनका पिता तीर देता है और बंदर का मांस उरांव लोग नहीं खाते हैं। और गोदना प्रथा महिलाएं विशेषकर इसमें बहुत ही भाग लेती है। और आपका और भी प्रथा है पसरी प्रथा। पसरी प्रथा बहुत ही फेमस है। श्रम का आदान प्रदान होता है, श्रम का आदान प्रदान, कोई बैल दिया तो उधर से हल दे दिया, इस प्रकार ना, कोई किसी का खेत में काम कर दिया तो उसको अन्न मिल गया, तो इस प्रकार पसरी प्रथा है। और उसका घर दी जमाई, घर आदमी घर में रहकर काम करेगा, आदमी घर में रह कर के काम करता है और उसके घर में रहता है, बदले में उसको खाना मिलता है, हड़िया मिलता है, रहने का जगह भी मिलता है। इसमें घर दी जमाई में खाना भी मिलेगा, हड़िया भी मिलेगा और रहने का जगह भी मिलेगा। उसी को क्या बोलते हैं घर दी जमाई। पाचा प्रथा, खाना प्लस हड़िया, उसमें ज़्यादा नहीं है, खाना और हड़िया ही मिलता है। शौकिया प्रथा, शौकिया प्रथा है जो लड़कों की मित्रता लार या संगी कहलाता है और लड़कियों की मित्रता गोई या करमडार कहलाता है। तो इस प्रकार ये परंपराएं हैं। पर, पसरी प्रथा हो गया, घर दी जमाई, पाचा, शौकिया। ये लोग जब लड़की जब विवाह होता है लड़की का तो जब विदाई में उनके पिता तीर देते हैं। वो लोग में गोदना प्रथा बहुत ही प्रचलित है और आपका बंदर का मांस ये लोग नहीं खाते हैं। पेशा ये लोग क्या करते हैं तो ये लोग कृषक है और प्रमुख पेशा कृषि है, कृषक है और परमानेंट कृषक हैं, हमेशा काम करते हैं। ये स्थायी कृषक होते हैं। सबसे बड़ा बात है ये अस्थायी कृषक है, ये याद रखना है। और शिकार तो ये शौकिया करते हैं, शिकार ये लोग शौकिया करते हैं। अब इन लोग में कुछ कुछ रीति रिवाजें हैं और जो इसकी सभ्यता को दर्शाता है, संस्कृति को, उस संस्कृति की झलक उसमें दिखाई पड़ती है। इसके जो ग्राम होते हैं, गांव होते हैं, इनकी तीन महत्वपूर्ण स्थल होते हैं आपका सरना, अखड़ा और ससान। सरना, अखड़ा और ससान, ये तीन का महत्व इन लोगों के जीवन में बहुत ही ज़्यादा है। तो सरना जो है आपका, इसका मुख्य पूजा स्थल है। सरना क्या है? उरांव का मुख्य पूजा स्थल है। और अखड़ा प्राय गांव के बीच में एक अखड़ा होता है, वो नाच का मैदान है, डांस का मैदान है। वहाँ पर पर्व त्यौहार के अवसर पर मतलब युवक युवतियाँ डांस करते हैं। और ससान, उरांव लोगों की पूर्वजों की आत्मा ससान में निवास करती है। इसका महत्व भी, ससान का भी महत्व भी पूजा स्थल के समान है। लेकिन जानकारी रखना, उरांव लोगों की पूर्वजों की आत्मा कहाँ पे निवास करती है? ससान में। कुंदी, जहाँ पर उरांव की अस्थि का विसर्जन होता है, स्थल को कुंदी कहते हैं। उरांव का अस्थि विसर्जन स्थल कुंदी कहलाता है। एक प्रकार का संस्कार है, हार्ड बोरा। हार्ड बोरा साल में एक ही बार होता है, या तो जनवरी में होगा या दिसंबर में होगा, प्रायः जनवरी में होता है ये। और उरांव में अस्थियों के दफना, दफनाने के समारोह को हार्ड बोरा नाम से जाना जाता है। साल में जितने भी व्यक्ति की मृत्यु हुई है उनकी अस्थियों को नदी में विसर्जित करते हैं। और इस दिन ये लोग बैठते हैं और भोजन बनाते हैं। और हड़बोरा संस्कार के समय में भोजन बनता है और सफ़ेद सादा भोजन, सादा भोजन जब किसी की मृत्यु होती है तो लगभग सभी जन के यहाँ बनता है, जिसमें हल्दी नहीं दिया जाता है और कुछ कुछ। तो ये हड़बोरा संस्कार में ये लोग बैठ करके उस भोजन को खाते हैं, सादा भोजन जिसको हम लोग बोलते हैं। अब कोहा बेजा, कोहा बेजा एक है, तो पूर्वजों की आत्मा के मिलन को कोहा बेजा कहते हैं। पूर्वजों की आत्मा को, आत्मा के मिलन को कोहा बेजा कहते हैं। और ये लोग का जो शव होता है उसका दाह संस्कार भी होता है और ये लोग का शव को दफनाया भी जाता है और जलाया भी जाता है। दफनाया प्रायः उस, ऐसे तो आर्थिक सबसे बड़ा कारण है, आप कोई जला भी देते हैं, कोई दफना भी देते हैं। जो गरीब रहते हैं वो दफना देते हैं। लेकिन दफनाने का प्रथा जो है आपका, जो अगर किसी को सर्प काट दिया या गर्भवती महिलाएं हैं तो इस प्रकार, या बच्चे की मृत्यु हो गई तब उसमें दफना दिया जाता है। या जो उरांव जो क्रिश्चियन धर्म को अपना लिए हैं वो लोग भी उसको दफना देते हैं। और दफनाने के बाद ये लोग उसके ऊपर में एक पत्थर को लगा देते हैं। तो और उससे लोगों की संस्कृति है वो। और आपका शव को दफनाया भी जाता है। और कहा जाता है कि हटबोरा संस्कार करने से वो लोग का जो आत्मा है, मतलब पूर्वजों की आत्मा, उन लोगों की रक्षा करते हैं। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हाड़बोरा संस्कार, ये याद रखना है। और कुंदी जो है अस्थि विसर्जन स्थल, अस्थि विसर्जन स्थल, उरांवों का अस्थि को जो विसर्जन किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? कुंदी कहते हैं। और सरना अखाड़ा ससान, इन लोगों की बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है। कोहा बेजा जो है पूर्वजों की, पूर्वजों की आत्मा के मिलन को कोहा बेजा कहते हैं। अब ये लोग बहुत प्रकार के पूजा भी करते हैं, बहुत सारे पूजा हैं। गोरिया पूजा ये लोग सुख शांति के लिए करते हैं। ये पूजा साल में एक ही बार होता है। उरांव जनजाति गांव के सुख शांति के लिए साल में एक बार गोरिया पूजा करते हैं। साल में एक बार सुख शांति के लिए। कहाँ का शांति के लिए? सुख शांति गांव के लिए, जहाँ वो लोग रहते हैं वहाँ का सुख शांति के लिए साल में एक ही बार पूजा करते हैं, गोरिया पूजा। अब उसका फिर हो गया भेलवा पूजा। रोपनी के समय में उरांव जनजाति में रोपनी के समय फसल की रक्षा के लिए भेलवा पूजा किया जाता है। फसल की रक्षा के लिए पूछा जाए, फसल की रक्षा के लिए कौन सा पूजा उरांव जनजाति करते हैं, तो भेलवा पूजा। अब डंडा कड़ा, डंडा कड़ा क्या है? गृह प्रवेश के समय में एक पूजा है, उसको डंडा कड़ा कहते हैं। डंडा कड़ा सामान्यतः जब कभी भी हम लोग, हम लोग का भी समाज में घर बनता है तो हम लोग गृह प्रवेश करते हैं। तो उसी प्रकार उन लोग का भी जब घर बनता है, नया जो घर है उसमें प्रवेश जब कोई करते हैं तो डंडा कड़ा करते हैं लोग जो पूजा का। और ये जतरा, जतरा जो है युवक युवतियों का, उरांव जनजाति के युवक युवतियों का जतरा से बढ़कर कोई दूसरा त्यौहार नहीं होता है। युवक युवतियों का जतरा से बढ़कर कोई भी बड़ा त्यौहार नहीं होता है। ये जो जतरा है धर्मेश को समर्पित है, यानी सूर्य भगवान को। और जतरा पूर्णिमा के दिन में होता है। आपका सामान्यतः देखिएगा कि सूर्य का पूजा कब होता है? अगहन के समय में। अगहन, अगहन के समय में जो सूर्य की रोशनी होती है वो बहुत ही यौवन अवस्था में रहती है, युवा अवस्था में रहती है। तो उसी समय में यह पूजा होता है। और तो जतरा के दिन में अखड़ा को अच्छा से सजाया जाता है और झंडा लगाया जाता है। झंडा जो होता है ये लोग का सात प्रकार के होते हैं झंडी, झंडा सब कलरफुल सात। तो शायद वो जो सूर्य भगवान का जो रोशनी है सात प्रकार के जो है इंद्रधनुष जो रंग होता है उसी शायद लिए होंगे, लेकिन सात प्रकार का झंडा होता है इतना। और जो पूजा होता है बारह बजे रात को होता है, बारह बजे रात्रि में होता है। और अब कर्मा, कर्मा जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट त्यौहार है झारखंड का, प्राकृतिक पर्व है ये, प्रकृति से संबंधित यह त्यौहार है। भादो में मनाया जाता है। भादो, भादो में एकदम बहुत ही अंधार रहता है, अंधेरिया में बनता है, भादो अंधरिया बोला जाता है। और इसमें देवता जो कर्म गोसाई, कर्म की जीवन में प्रधानता इस त्यौहार का संदेश है। इस दिन होता क्या है, सात दिन पहले ही कंवारी लड़कियां इसमें सात प्रकार के बीज को एक क्या बोलेंगे, टोकरी रहता है, बांस का टोकरी होगा, उसमें बालू में वो जो डाल देती है जवा बीज को, और उसमें हल्दी पानी डालती है और सात दिन के अंदर में उसमें से जवा निकल जाता है, पीले रंग के निकल जाते हैं। और फिर कर्मा के पूजा के दिन में जो करम डाली होता है, बीज अखड़ा में गाड़ा गाड़ा जाता है, तीन डालियाँ रहती है। और जो उस दिन ये जो युवतियाँ होती है, कंवारी युवतियाँ, वो ले करके जवा को आती है, जवा उगना जो उग जाता है, और फिर करम डाली के समय पूजा होता है और फिर दूसरे दिन उस डाल को विसर्जित कर दिया जाता है। और बहुत ही करम डांडी नाच होता है, करम डांडी डांस होता है लहुसा नृत्य में। तो उसमें आठ आठ पंक्ति बना करके डांस करते हैं। आठ युवक होते हैं, आठ युवतियाँ होती है। एक पक्ष गाना को उठाता है, दूसरे पक्ष उस गाना को दोहराता है और अखड़ा में घूम घूम करके नृत्य करते हैं। और इसमें कर्मा और धर्मा का कहानी को भी सुनाया जाता है। कर्मा जो रहता है वो कर्म को प्रधान मानता है और धर्मा धर्म को प्रधान मानता है। लेकिन अंत में विजय कौन होते हैं, जीत किसकी होती है, कर्मा की। तो ही है कर्म गोसाई और कर्म का जीवन में प्रधानता इस त्यौहार का संदेश है। और एक सरहुल पर्व भी याद रखना है। तो पर्व त्यौहार इतना ही है। और चित्रकला भी इस उरांव में एक बहुत ही फेमस है, खासकर ये कॉम कट, कंघी कट, ये एग्जामिनेशन में पूछा भी गया है। कंघी कट ये लोग में एक फेमस चित्रकला है, कंघी से ये लोग कुछ पेंटिंग बनाते हैं। और सेंद्रा, सेंद्रा जो शिकार होता है, तो बीसू सेंद्रा होता है बैसाख महीने में, और फागू सेंद्रा नाम से ही पता है फागुन में, और जेठ सेंद्रा जेठ महीना में, मतलब बरसात आरंभ जो होता है उस समय। और दौराहा ये भी आता है, स्वेच्छा से जो शिकार जब मन तब दौराहा, ये याद रखना है। तो सेंद्रा तीन प्रकार का, बीसू, फागू और जेठ, बीसू फागू सेठ, बीसू फागू जेठ और दौराहा। नृत्य, डांस, उरांव जनजाति कौन कौन से डांस करते हैं? तो जदूर नृत्य जो है बहुत ही फेमस है और भी लोग डांस करते हैं ये वाला, लेकिन उरांव का सर्वाधिक लोकप्रिय नृत्य है और ये सामूहिक नृत्य है और स्त्री पुरुष इसमें डांस करते हैं। झारखंड का ऐसे कोई भी नृत्य तो सामूहिक ही है, सिर्फ एक ही नृत्य सामूहिक नहीं है, वो छऊ। छऊ में कलाकार स्टेज प्रोग्राम करते हैं। अब बाकी सब यहाँ जो भी नृत्य है सब समूह में होता है। जपी नृत्य, जपी शिकार, शिकार नृत्य भी होते हैं, सरहुल के समय में होता है। तो इसके पीछे एक कहानी है। तो जब उरांव रोहतासगढ़ छोड़ रहे थे, उसका कुछ कारण था कि मुगलों, मुगल जो थे जब भी रोहतासगढ़ में ये लोग के पास अटैक करते थे तो वो हमेशा हार जाते थे, मुंह की खानी पड़ती थी। क्योंकि ये जो उरांव जनजाति होते हैं बहुत ही अच्छा छापेमार युद्ध होते हैं, गोरिल्ला पद्धति के मास्टर होते हैं ये लोग, तो हमेशा वो लोग हार जाते हैं। तो लोग प्लान बनाते हैं कि कैसे ये लोग से जीता जाए। तो उन लोग को पता चलता है कि जब पर्व त्यौहार होता है तो जो ये जनजाति है, खासकर उरांव जो पुरुष होते हैं, वो पर्व त्यौहार में एकदम पी करके मतलब उल्टा पलटा रहते हैं। तो उसी समय में आक्रमण किया जाए तो आसानी से हम जीत सकते हैं। तो उसी समय में मुगल लोग आक्रमण करते हैं, लेकिन उस समय दो स्त्रियां, सनई दीदी और कनई दीदी, सनई और कनई दीदी कहा जाता है। तो ये दोनों स्त्रियां नेतृत्व करती है और ये दोनों जो है स्त्रियों, जो महिलाएं हैं, सभी को प्रोत्साहित करती है कि चलो आज हम लोग ये लोग से डटकर मुकाबला करते हैं। और जो स्त्रियां होती है, जो सारे स्त्रियां जो पुरुष का वेश धारण कर लेती है और वो लोग को खदेड़ देती है और मुगल सेना भाग जाते हैं। लेकिन एक घटना अनहोनी हो जाती है यही कि वो लोग जब आ करके मुँह धोते रहती है तो वो लोग दोनों हाथ से मुँह धोती है। तो देखा जाता है कि जो पुरुष होते हैं वो एक हाथ से मुँह धोते हैं, लेकिन जो महिलाएं होती है वो दोनों हाथ से। तो लोग को पता चलता है कि अरे हम लोग तो धोखा खा गए, जो वो लोग स्त्रियां थी। अब फिर वो लोग अटैक करते हैं और उरांव लोग हार जाते हैं और वो रोहतास घर छोड़ करके मतलब झारखंड में सीएनपी में छोटा नागपुर में प्रवेश करते हैं और कुछ भाग चला जाता है उधर आपका दक्षिण गंगा की ओर और एक भाग उत्तरी कोयल की ओर हो जाता है। तो उन्हीं लोग वीरता के कारण ये जफी शिकार, ये जो है जफी नृत्य होता है। कर्मा नृत्य, लहूसा नृत्य भी कहते हैं, जो गाना है उसका लहूसा कहते हैं। ये भी सामूहिक डांस है, आठ आठ की पंक्ति में लोग डांस करते हैं, बीच में करम डाल लगा रहता है, तीन डाल लगा रहता है और गाना एक पक्ष गाना उठाता है, दूसरा पक्ष गाना को दोहराता है। फिर डोमकच है, डोमकच भी बहुत ही फेमस ही लोग का डांस है। फिर झूमर है। और भोजन में चावल, गोदली, कुंदो खाते हैं। ये गोदली जो है प्याज को कहते हैं। अब ये लोग का प्रशासनिक इकाई, ये लोग का प्रशासनिक इकाई दो भागों में बटा, ग्राम स्तर और एक ठो पहाड़ा। तो ग्राम स्तर में दो प्रमुख अधिकारी होते हैं। ग्राम स्तर में उरांव गांव के प्रमुख दो अधिकारी महतो और पाहन होते हैं। महतो और पाहन, याद रखना कि ग्राम का जो मुख्य अधिकारी है उरांव का वो महतो और पाहन। तो उरांव गांव का मुखिया, मुखिया जो हेड होता है उसको महतो कहते हैं, और धार्मिक प्रधान पाहन होता है। पाहन का सहयोगी पुजार होता है, पानी भरता भी भोजन बोलता है, पुजार या पानी भरता भी इसको बोलता है, पानी भरता हेल्पर है, हेल्पर को बोलते हैं ना, किसी का दाहिना हाथ बायां हाथ है भाई, हम लोग बोलते हैं उसी तरह है। कई गांव मिलाकर पंचायत बनाई जाती है। कहावत है पा, पाहन गांव बनाता है लेकिन महतो गांव चलाता है। उरांव लोगों में काफ़ी प्रचलित है, पाहन गांव बनाता है लेकिन महतो गांव चलाता है। पहाड़ा, पहाड़ा जो है बहुत सारे गांव मिल करके सात ठो गांव, चौदह ठो गांव, इक्कीस या बाईस गांव को मिला दीजिएगा तो पहाड़ा बनेगा। और वो पहाड़ा का जो मुख्य होता है, मुखिया होता है, उसको पहाड़ा राजा कहते हैं, पहाड़ा राजा कहते हैं। और जब उरांव लोगों का दो गांवों में अगर विवाद हो जाता है तो उसका निपटारा कहाँ पे होता है? पहाड़ा। तो इस प्रकार लगता है कि हमने सारे तथ्यों को बता दिया। और हमको लग रहा कि अब हाँ, इसका गोत्र के विषय में मैंने नहीं बताया। तो उरांव जनजाति में चौदह गोत्र होते हैं। उरांव जनजाति में चौदह गोत्र होते हैं, इसको याद रखिएगा। आपका यहाँ मैं लिखने की कोशिश करते हैं, चौदह गोत्र। लकड़ा, रुंडा, रुंडा, गारी, तिर्की, फिर किसपोट्टा, किसपोट्टा, टोप्पो, टोप्पो, एक्का, एक्का बाबू, ये सब होता है। लिंडा, लिंडा, मिंज, मिंज हो गया, और कुजूर, कुजूर, बांडी, बैक, खलखो, केर, केट्टा। शायद चौदह हो गया होगा, जितना मुझे याद है मैं लिख दिया। तो ये सब गोत्र है और सारे के टोटम होते हैं।
सारे के टोटम होते हैं और उस जो उसका प्रतीक चिन्ह होता है, तो किसी का भी कुछ प्रतीक चिन्ह रहेगा तो उसका वो लोग रक्षा करते हैं। अगर किसी का वृक्ष है तो वृक्ष का नीचे भी नहीं जाएंगे वो लोग। तो इस प्रकार चौदह गोत्र हैं। तो आज इस प्रकार हम लोग आज उरांव जनजाति के विषय में पूरी विस्तृत रूप से अध्ययन किया है। उम्मीद है आपको काफ़ी पसंद आया होगा, इससे आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप शेयर करना ना भूलें और लाइक करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.